हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर रश्मि और आप देख रहे हैं Baby Care live. इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं gripe water के बारे में। gripe water क्या होता है, gripe water के ingredients क्या है, gripe water कब बच्चों को देना है, कब नहीं देना है, gripe water के बारे में सारी जानकारियां मिलेंगी आपको इस वीडियो में। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगी बीइंग अ डॉक्टर और बीइंग अ मदर मेरा क्या ओपिनियन है और मैं अपने बच्चे को क्या देती हूँ। तो शुरू से लेकर बने रहिए अंत तक इस वीडियो में, आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है तो आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर करें। सारे हेल्थ अपडेट टाइमली पाने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कीजिए। आप देख रहे हैं मैं Baby Care live और मैं हूं डॉक्टर रश्मि। तो चलिए शुरू करते हैं। Gripe water के बारे में जितनी कंट्रोवर्सी है उतनी शायद ही पीडियाट्रिक प्रोडक्ट के बारे में होगी। कुछ लोगों का कहना है कि हमें gripe water देना चाहिए, वहीं कुछ लोगों का कहना है कि gripe water नहीं देना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको ऐसी बातें बताऊंगी जिससे आप खुद ही एम्पावर्ड हो जाएंगे कि आपको gripe water देना है या नहीं देना है। तो चलिए, सबसे पहले अगर हम बात करें तो gripe water की शुरुआत 150 साल से भी पहले इंग्लैंड में हुई थी। उस समय इसकी मार्केटिंग होती थी, मलेरियल फीवर को ख़त्म करने के लिए बच्चों में यूज़ होता था। इसके मेजर कंटेंट जो होते थे वो थे, होते थे डिल सीड ऑयल जो होता है सुआ का तेल। इसके अलावा इसमें होता था सोडियम बाइकार्बोनेट और अल्कोहल। आप जानते हैं कि अल्कोहल कितना नुकसानकारक होता है, लेकिन उस समय इतनी नॉलेज नहीं थी शायद, और इसीलिए 9% से भी ज़्यादा अल्कोहल का यूज़ होता था। अल्कोहल का यूज़ होने से बच्चा आराम से सो जाता था और पेरेंट्स को लगता था कि ये काफ़ी अच्छा है, काफ़ी gripe water देना चाहिए और gripe water की बहुत मार्केटिंग होती थी। इसके अलावा सोडियम बाइकार्बोनेट यूज़ होता था जो ऐसे एंटासिड यूज़ होता था। उनका कहना था कि सोडियम बाइकार्बोनेट यूज़ करने से बच्चों को एसिडिटी कम होती है, कोलिक कम होता है, इसीलिए इसको एक एंटी कोलिक एजेंट के नाम से भी मार्केट किया जाता था। लेकिन अब क्या, अब इंडियन मार्केट्स में हमारे पास क्या है gripe water के नाम पर, चलिए जानते हैं। अभी जो हमारे पास मार्केट में उपलब्ध gripe water हैं उसमें अल्कोहल तो यूज़ नहीं होता है, लेकिन सोडियम बाइकार्बोनेट किसी न किसी प्रकार से रहता है। सोडियम बाइकार्बोनेट को कुछ ब्रांड साजखार के नाम से भी लिखते हैं, तो एक बार आप ingredients ज़रूर चेक कीजिए। सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है वो जिसे हम सोडा कहते हैं, वो काफ़ी नुकसानकारक होता है इंटेस्टीन को। इसके अलावा डिल सीड ऑयल या सुवा का तेल अभी भी यूज़ होता है, वरई का तेल यूज़ होता है, पुदीना यूज़ होता है, अजवाइन यूज़ होता है, पलास बीज, अमलतास, सौंफ और न जाने क्या क्या अलग अलग ब्रांड्स के gripe water में यूज़ होता है। लेकिन अब बात है कि ये जो इतनी सारी चीज़ें हैं इनका फ़ायदा क्या और नुकसान क्या। जो मार्केटिंग कंपनीज़ हैं वो कहती हैं कि इनको आप baby कोलिक में दे सकते हैं। इसके अलावा अगर अगर baby को टीथिंग इशू हो रहा है या baby पेन में है तो भी आप इसे दे सकते हैं, baby को सूथ और रिलैक्स करने के लिए दे सकते हैं। तो ये सारी बातें हो गई हमारी आ, कि इसके एडवांटेज क्या-क्या होते हैं जो कंपनी ने बताए हैं हमें। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसके डिसएडवांटेज क्या-क्या होते हैं, ताकि आप रिस्क और बेनिफिट से खुद ही फैसला कीजिए कि आपको यूज़ करना है या नहीं करना है। जहाँ तक कि डिसएडवांटेज की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ का भी कहना है और यूनिसेफ का भी कहना है कि जब तक बच्चा छः महीने का नहीं हो जाता उसको एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड ही देना है, मतलब ब्रेस्ट फीड के अलावा उसे वाटर भी नहीं देना है। इसके अलावा अगर आप एकदम अर्ली, जैसे बच्चा अभी पैदा हुआ है और उसको आप तुरंत gripe water देते हैं तो इससे क्या होता है कि ब्रेस्ट फीड इस्टेब्लिश करने में डिफ़िकल्टी आती है, मदर को दूध पिलाने में डिफ़िकल्टी आती है। अगर आप बच्चे को ज़रूरत से ज़्यादा क्वांटिटी में रेगुलर gripe water दे रहे हैं तो उससे मिल्क एल्कली सिंड्रोम यानी कि बच्चे के ब्लड का पीएच बिगड़ जाना, ये समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा कुछ बच्चों में जो इंटेस्टीन का बैरियर रहता है वो उतना वो इतना नाजुक रहता है कि उसको हार्म हो सकता है, बच्चे को डायरिया हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, कुछ बच्चों में एलर्जी भी हो सकती है। इसमें बहुत ज़्यादा शुगर होता है जिसकी वजह से टीथ इरप्शन में भी प्रॉब्लम आती है। तो ये बात हो गई एडवांटेज और डिसएडवांटेज की। अब हम बात करते हैं कि 150 साल बाद भी ये फिर क्यों बिक रहा है। उसका मेजर कारण ये है कि माउथ टू माउथ पब्लिसिटी। बहुत सारे मदर्स कहती हैं कि ये देना अच्छा होता है और ये सुनकर हम भी अपने बच्चे को देते हैं। हालांकि इसका कितना फ़ायदा होता है कितना नहीं होता है, इसकी तो कोई साइंटिफिक स्टडी है नहीं प्रूव करने के लिए कि इसके इसको देने से फ़ायदा हुआ हो बच्चे को। तो ज़्यादातर लोग इसीलिए यूज़ करते हैं क्योंकि उन्होंने कहीं से सुना है। इवन मैं जब छोटी थी तो मेरी मदर भी मुझे दिया करती थी। बहुत सारे बच्चों में अगर इसका कुछ नुकसान ना हो तो फ़ायदा भी नहीं होता और कुछ बच्चों में इसका नुकसान भी हो जाता है। मतलब फ़ायदा हो या ना हो लेकिन नुकसान होने के चांसेस हैं। तो ऐसे में देना है या नहीं देना है ये आप खुद ही डिसाइड कीजिए। बीइंग अ डॉक्टर कोई भी इसे प्रिस्क्राइब नहीं करता है और बीइंग अ मदर भी मैं अपने बच्चे को ये नहीं देती हूँ। तो अब बात है कि अगर ये ना दे तो क्या दे, what is the replacement of this solution. तो रिप्लेसमेंट ये है कि सबसे पहले आप जानें कि आपका बच्चा कोलिक की वजह से रो रहा है या किसी और वजह से रो रहा है। अगर बच्चा कोलिक की वजह से रोता है तो वो अपने हाथ पैर, अपने पैरों को मोड़कर पेट तक ले आता है, अपनी बॉडी को अकड़ लेता है, उसे बहुत ज़्यादा गैस होती है, वो बहुत ज़्यादा स्पिट अप करता है। तो ऐसे में आप अपनी पीडियाट्रिशियन की सलाह से एंटी गैस ड्रॉप्स ले सकते हैं, वो बहुत ईजिली अवेलेबल है और मार्केट में, और वो प्रूवन भी होते हैं, लेकिन ये आपको सिर्फ अपने पीडियाट्रिशियन की रिकमेंडेशन से ही मिलता है। तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। दूसरा, बच्चे को स्वेडल करें चुप कराने की। तीसरा, बच्चे को डिस्ट्रैक्ट आप कर सकते हैं। चौथा, बच्चे की बेली को आप रब कर सकते हैं सर्कुलर मोशन में ताकि उसका गैस पास हो जाए। तो आप बच्चे को साइकिलिंग मूवमेंट में उसके लेग्स को आप घुमा सकते हैं जिससे उसका इजीली गैस पास हो जाए। अगर आपको ऐसा लगता है कि मदर ने कुछ न्यू डाइट शुरू की है जिसकी वजह से बच्चे को एलर्जी हो रही है तो मदर अपना डाइट ऑल्टर कर सकती है। और अगर लास्ट में कुछ ना हो तो फार्मूला फीड अगर आप दे रहे हैं तो आप उसे चेंज कर सकते हैं अपने पीडियाट्रिशियन की सलाह से। तो ये सारी बातें हो प्लेसमेंट स्ट्रेटेजी के बारे में जो आप gripe water की जगह आप ऐसा रिप्लेसमेंट यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपको समझ आई होगी और अगर आपको ये थोड़ी भी अच्छी लगी है तो आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आप देख रहे हैं Baby Care live, मैं हूं डॉक्टर रश्मि। Thank you.